हर्याना पंजाब शम्भू वाजर पर किसानों का विभन्य मांगों को लेकर प्रदर्शन जारी है किसान आज शम्भू वाजर से फिर दिल्ली की और कूच करेंगे वही किसान नेता सरवन सिंग पंधेर के मुताबिक 101 किसानों का जथा आज तुपहर 12 वजे दिल्ली के लिए कूच करने के लिए पहुंच चुका है वतादे किसानों के मार्च को देखते हुए प्रशाशन ने सुरक्षा बेहत कड़ी कर दी है किसान अपनी विभन्य मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं और से पहले शुकरवार को किसानों ने दिल्ली कूच की कोशिश भी की थ सिर्च से चैइलन किया था कि शनिवार को दिल्ली मार्च इस्थद रहेगा साथ सा सरकार से सर्कार के बात करने अपनी मांगे خलु ऑपर जाहिर के थृक इस तो ने कहा किसानों ने प्रकार और संयुक्त किसान मोर्चा यानि की गैर राजनीतिक का विरोध प्रदर्शन तीन सो वे दिन में प्रवेशकत गया है लेकिन केंदर सरकार अभी भी यहाँ पर अड़ी हुई है हमने एक और बड़ी गोशना की है हम पंजाब में भाषपन निताओं की प्रवीश का विरोध करेंगे हाँ देखिए हम कहते थे भी भगवनतमान सरकार केंदर से मिली हुई है और जिस तरह से मीडिया को रोका जा रहा है यह बहुत नितनी हैं मुक्हमंतरी साब सामने आए केजरिवाल साब सामने आए और बताएं हमें पिया आप मीडिया को क्यों रोक रहे हैं आप केंदर से मिले हुए हैं आप कहलते हैं किसान मजदूर के साथ हैं अगर आप लोग किसानों मजदूरों के साथ हैं तो मीडिया को क्यों रोका जा रहा है क्यों मीडिया को आगे नहीं जाने दिया जा रहा है तो आज भगवांतमान सरकार का चेहरा नंगा हो गया है हम केंद्र के खिलाब थे अब पंजाब सरकार के खिलाब पहले पंजाब सरकार से डेप्टते हैं फिर बात करेंगे हाँ कोई नहीं यह मीडिया को मीडिया को रोक कर जो मीडिया पूरे देश्ट में तस्वीरे दिखा रहा केंदर के जबर की उसे पंजाब सरकार शट्रिंग करना चाहते हैं इसलिए इसलिए रोक रहे हैं